हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Ecoholics में। Ecoholics में आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक बहुत ही फंडामेंटल Micro economics का कॉन्सेप्ट जिसको बोलते हैं Income Consumption Curve. इसको आपने आय उपभोग वक्र इस नाम से भी पढ़ा होगा। तो Income Consumption Curve एक बहुत ही अच्छा और सिंपल कॉन्सेप्ट है जो बहुत सारे एग्जाम्स में, जैसे UGC NET हो गया, आपका गेट Economics हो गया, या फिर पीजी एंट्रेंस के अलग-अलग, अ, एग्जाम्स होते हैं, उन सब में ये ऐसे कॉन्सेप्ट्स को ज़रूर पूछा जाता है। तो सबसे पहले समझते हैं कि Income Consumption Curve होता क्या है। इंडिफरेंस कर्व, अ, जब प्राइस लाइन या बजट लाइन से टेंजेंट होता है तो उस टाइम पे कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम हो जाता है। जैसे कि हम इस डायग्राम में देखते हैं, इस डायग्राम में हम देखेंगे कि हमारे पास दो वस्तुएं हैं, दो कमोडिटीज हैं, ठीक है। जैसे एक वस्तु हो गई हमारी गुड ए, ठीक है, एक्स एक्सिस पे, और एक हो गई हमारी वस्तु गुड बी। तो ये दो वस्तुएं हैं, ठीक है। और इंडिफरेंस कर्व कंज्यूमर्स थ्योरी में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, जिससे हमें ये पता चलता है कि इस पर्टिकुलर कर्व पे, इस पर्टिकुलर वक्र पे दो कॉम्बिनेशन, कितने भी कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं दो क्वांटिटीज के या दो कमोडिटीज के, ठीक है। और वो इस तरह से होंगे, जैसे ये वक्र हो गया हमारा, ठीक है, ये इंडिफरेंस कर्व है। अब ये क्या दिखाएगा, ये वो सारे कॉम्बिनेशंस दिखाएगा कमोडिटी ए और कमोडिटी बी के क्वांटिटीज के, जिससे कि कंज्यूमर को सेटिस्फैक्शन मिलेगा। और वो सेटिस्फैक्शन कैसा होगा, सेम सेटिस्फैक्शन, चाहे वो कंज्यूमर इस पॉइंट पे इन दोनों कमोडिटीज को को-, कंज्यूम कर रहा हो, या फिर वो कंज्यूमर इस पॉइंट पे कर रहा हो, या इस पॉइंट पे कर रहा हो, कोई भी, कोई भी पॉइंट इंडिफरेंस कर्व पे कोई भी कॉम्बिनेशन ऐसा हो जहां पे कंज्यूमर को इक्वल लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिल रहा है दोनों कमोडिटीज से, तो उसको हम इंडिफरेंस कर्व बोलते हैं। अब इंडिफरेंस कर्व में भी हमें ये ध्यान रखना होता है कि हमारा, हमें बहुत सारे कमोडिटीज से सेटिस्फैक्शन मिलता है, यूटिलिटी होती है, लेकिन हमारा एक बड़ा कंस्ट्रेंट होता है हमारी प्राइस लाइन या बजट लाइन, जो कि हमारा इनकम डिसाइड करती है। इनकम, किसी भी इंसान की इनकम वो डिसाइड करती है कि वो कितने कमोडिटीज या कितने क्वांटिटी उन वस्तुओं की खरीदने वाला है, ठीक है। अगर आपके पास लिमिटेड इनकम है तो आप लिमिटेड खर्चा करोगे, अब ज़्यादा इनकम है तो ज़्यादा खर्चा करोगे। तो इसके लिए जैसे हमने बताया कि एक हमारी लाइन है, ये बजट लाइन है जिसको हम प्राइस लाइन भी बोलते हैं, और यहाँ पे मैंने पी एल वन नाम की ये लाइन बना दी है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने एक इंडिफरेंस कर्व बनाया जो इस प्राइस लाइन से टेंजेंशियल है। टेंजेंशियल यानी कि वो प्राइस लाइन को एक ही पॉइंट पे, सिर्फ एक ही पॉइंट पे टच कर रहा है। तो ऐसे इंडिफरेंस कर्व को जब प्राइस लाइन को टेंजेंशियल होता है ऐसा इंडिफरेंस कर्व, तो उसको बोलते हैं कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम। यानी इस पॉइंट पे कंज्यूमर जो है वो इक्विलिब्रियम है दो कमोडिटीज़ के बीच में और उन दोनों के क्वांटिटीज़ के बीच में, ओ ए वन और ओ बी वन खरीद रहा है वो, ठीक है। अब सपोज करिए कि उस इंसान की इनकम बढ़ गई, उस इंसान की इनकम बढ़ गई तो वो प्राइस लाइन ज़्यादा हो गई और इस बढ़ी हुई प्राइस लाइन पे पी एल टू पे ऑब्वियसली वो ज़्यादा क्वांटिटीज़ उन दोनों कमोडिटी की कंज्यूम करेगा, उसको वो ज़्यादा परचेज कर सकता है क्योंकि उसकी मॉनेटरी इनकम अब बढ़ चुकी है। तो वो उसका जो इंडिफरेंस कर्व है वो आई सी टू हो गया, हायर इंडिफरेंस कर्व हो गया। हायर इंडिफरेंस कर्व यानी higher utility, higher satisfaction, right. तो यहाँ पे अब उसने ओ ए टू और ओ बी टू ऐसे क्वांटिटीज ऑफ इन दोनों कमोडिटीज को कंज्यूम करना शुरू कर दिया। तो Income Consumption Curve यानी आय उपभोग वक्र का सबसे पहला कंसेप्ट ये है कि यहाँ पे हम एक तो इंडिफरेंस कर्व की बात कर रहे हैं, इंडिफरेंस कर्व की बात कर रहे हैं जहाँ पे हम कॉम्बिनेशन ऑफ यूटिलिटी दिखाएंगे, और दूसरा हम बजट जिसको हम प्राइस लाइन भी बोलते हैं उसकी भी बात कर रहे हैं। उसके अलावा एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पे हम जिस चीज़ की बात कर रहे हैं, जिस फीचर की बात कर रहे हैं, वो ये है कि यहाँ पे प्राइजेस जो होती हैं वो कांस्टेंट होती हैं, यानी प्राइस ऑफ कमोडिटी नहीं बढ़ती है, जो मूल्य है, मूल्य है किसी भी वस्तु का वो ऊपर नीचे नहीं हो रहा है, सिर्फ क्या बढ़ रही है, आय, यानी इनकम बढ़ रही है किसी भी व्यक्ति की, किसी कंज्यूमर की, और उससे होने वाला चेंज, उससे मिलने वाली यूटिलिटी या सेटिस्फैक्शन को हम बोलेंगे income effect, और उसको हम दर्शाएंगे Income Consumption Curve के द्वारा, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पे एक और सपोज करते हैं कि एक और बार इनकी, अ, अ, इनकम में इंक्रीज होता है, एक और बार इनकम में इंक्रीज हो गया, देखिए यहाँ पे ऐसे, और ये प्राइस लाइन हो गई पी एल थ्री। बिल्कुल इसमें कोई आ, दो राय नहीं है कि अब जो इंडिफरेंस कर्व होगा वो भी हायर बजट लाइन पे चला जाएगा, क्योंकि कंज्यूमर के पास मौका है उन दोनों क्वांटिटीज़ को और ज़्यादा परचेज करने के लिए, राइट। तो इसीलिए अब आई सी थ्री। तो सिंपल सी बात है कि अगर आपके पास थोड़ा छोटा बजट रहता है तो आप अगर किसी आपको होटल में जाना है, अब अगर आपको कोई वेकेशन पे जाना है तो आप थोड़ा सस्ता होटल देखेंगे, राइट, और थोड़ा खाना भी नॉर्मल होटल में जाकर करेंगे। अगर आपके पास ज़्यादा इनकम आपकी बढ़ जाती है तो आप फैमिली को लेकर जाएंगे या थोड़े अच्छे होटल रिजॉर्ट में चले जाएंगे, उस और खाना भी थोड़ा थ्री स्टार होटल वाला करेंगे। और ज़्यादा इनकम बढ़ जाती है तो और अच्छे होटल में दो चार दिन रुकेंगे आप वहाँ पे और अपनी फैमिली को भी एंजॉय करवाएंगे। तो इस तरह से जैसे जैसे इनकम बढ़ती जाएगी आपकी कंजम्पशन भी बढ़ती जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे एक पॉजिटिव रिलेशनशिप है इनकम में और आपके कंजम्पशन में। क्यों? क्योंकि ये दोनों गुड्स जो आपके हैं ये आपके नॉर्मल गुड्स हैं, ठीक है, ये नॉर्मल गुड्स हैं, ये इंफीरियर गुड नहीं है, ये नॉर्मल गुड्स हैं, ठीक है। और इसीलिए इस वजह से यहाँ पे हम इन ये जो पॉइंट्स होते हैं ना, इक्विलिब्रियम पॉइंट्स, ये E1 हो गया, E2 हो गया, E3 हो गया, इन पॉइंट्स को हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है। जहाँ जहाँ पे जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ी वैसे वैसे आपका कंजम्पशन चेंज हुआ, तो उन सारे पॉइंट्स को हम अब एडजॉइन करेंगे, यानी ज्वाइन करेंगे। मैं एक डॉटेड लाइन बना रही हूँ यहाँ पे, और देखिए ये जो डॉटेड लाइन है ये सीधी की सीधी जा रही है, एक पॉजिटिव स्लोप है, ये पॉजिटिवली अपवर्ड स्लोप है ना। इसका मतलब क्या है कि जैसे जैसे इनकम बढ़ रही है वैसे वैसे कंजम्पशन भी बढ़ता जा रहा है दोनों कमोडिटीज़ का। तो ऐसी लाइन जो बताती है कि जैसे जैसे इनकम लेवल चेंज हुआ वैसे वैसे कंजम्पशन पैटर्न भी चेंज हुआ, इस लाइन को हम बोलते हैं Income Consumption Curve, यानी कि आय उपभोग वक्र। तो आय उपभोग वक्र कौन सा हो गया यहाँ पे? ये जो जीरो से icc तक की लाइन है, डॉटेड लाइन, वो हो गई हमारी Income Consumption Curve. अब मुझे उम्मीद है कि आपको ये कंसेप्ट्स अच्छे से समझ में आ गया होगा और ऐसे ही कई अनेक कंसेप्ट्स के लिए हमारा चैनल ज़रूर देखते रहिए और Ecoholics को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।